प्रियाग राज की सरकोर पर उत्राब बुल्डोजर योगी सरकार के एक कड़े तेवर आरोपियों की गिरफतारी को लेकर लगातार बढ़ाई जा रही है दबिस लगातार दबिस के बाद भी पुलिस के हाथ नहीं आ रहा मुख्या आरोपी प्रियाग राज के उमेश पाल हत्याकान के आरोपियों खिलाप योगी सरकार ने बुल्डोजर चलाने की तयारी तेज कर दी है इस हत्याकान के मुख्या आरोपी और पूर्वसान साथ अतिक एहमत के करीवियों पर बुल्डोजर चलाने के लिए प्रियागराज बिकास प्राधिकरन की टीम बुल्डोजर लेकर मोके पर पहुंच गई है और अबैद निर्मार को जमिजोज करने की प्रिक्रियाश सुरू कर दी गई है तो आईए जानते हैं योगी के इस बुल्डोजर के निचाने पर कौन-कौन है प्रियागराज के इस कांड के बाद यूपी बिदान सभा में अकलेस और योगी के बिच काफी गर्मा गरम बहत देखने को मिला था जिसमें सीम योगी ने कहा था कि इस अत्याकांड के आरोपियों को हम मिट्टी में मिला देंगे योगी के इस बियान के बाद ही पुलिस कारेवाई तेज हो गई थी इस मामले में एक आरोपी अर्बाद को पुलिस ने एंकाउंटर में मार गिराया है बाकी आरोपी अब भी पुलिस की गिरफ से बाहर है एक आने आरोपी की गिरफतारी हुई है उमेजपाल मडर के मुझे आरोपी पुर्ब सांसद और बाहुबली अतिक आहमेद के बेटे आसद आहमेद की गिरफतारी के लिए पुलिस दभीस बढ़ाय हुए है योगी सरकार एक तरफ बुल्डोजर की कारेवाई कर रही है तो दूसरी तरफ आरोपियों की तलास में छापे मारी भी कर रही है उमेजपाल हत्यकान को लेकर पुलिस की एक टीम ने लखनों के मानगर इलाके में इनुवर्सल अपार्टमेंट के पूर्व सांसत अतिक एहमेद के फ्लेट पर चाला लगा था वहीं प्रियागराज में वर्दात के बाद सुट्रों की इसी अपार्टमेंट में रुकने की ब मददगारों की कुंडली खंगाल रही है उन्हों ने बताया कि रभीवार यानि 26 फ्रवरी को देर रात यूपी एस्टीएप की टीम अपार्टमेंट में पहुंची थी बताया जा रहा है कि एस्टीएप की टीम ने फ्लेट का ताला तोल कर अंदर से कुछ कागजात और सबूत लिये गए और उसके साथ ही नीचे खड़ी दो लगजरी गारियों को भी पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया था आरोपियों की तलास में लखनों से लेकर प्रियागरज तक चापे मारी जा रही है इसके साथ ही आरोपियों के अवैद निर्मार पर बुल्डोजर चलना भी सुरू हो गया है तो ये थी अतिक अहमेद से जूड़ी हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी है रिपोर्ट कमें बॉक्स में लिखे है बाकी दे दुनिया खबरों के लिए बने रेजन सत्ता के साथ धन्यवाद